नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दॉक्टर अमित महिश्वरी, इंटरनाशनल बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर, एंड मोटिवेशनल स्पीकर, आप सभी का सवगत करता हूँ आज की इंफॉर्मिटिव वीडियो में, फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे कि इंपोर्ट एक्स की लिए आपको कौन से डॉक्यमेंट्स तयार करने होते हैं and third category of documents इस सेटिफिकेशन, लैसेंसिंग, परमिश रैड सपोर्टिव डॉक्यमेंट्स फोरिंपोर्टन एक्सपूर्ट करने के लिए सबसे पहले जो आपको रिक्वाइड है वो आपकी एक फर्म होनी चाहिए च साथिसाथ आपका बैंक में एक करन्ट अकाउंट होना चाहिए और ध्यान रखिए जो बैंक है वो EXIM बैंक होना चाहिए मतलब ऐसा बैंक होना चाहिए जहां फोरण ट्रेड की transactions होती हो आप अपने बैंक से पूछ सकती है कि क्या हमारा बैंक एक एक्जिम है मतलब जो आपकी transaction है वो उस bank में होती है क्या वो direct payment remittance आपको भेजता है तो यह बड़ा important है उसके बाद जो तीसरा important document है वो IEC import export code जिसको import export license भी कहते हैं और import export license लेने के लिए आप DGFT की साइट पर जाकर आप अपने documents हमीड करके import export license ले सकते हैं DGFT मतलब director general of foreign trade DGFT की site पर जाकर आप अपने documents को upload करके import export code ले सकते हैं इसमें आपके basic document लगते हैं जैसे आपके firm का registration certificate चाहें वो आपकी proprietorship हो private limited हो या one person company हो OPC हो जिस भी तरह की आपकी company है उसके documents और साथी साथ आपका आधार card, PAN card अगर आपकी sole proprietorship के अलावा किसी तरह की firm है तो उसका PAN number भी अनिवारे होगा और एक address proof यहाँ पर होना अनिवारे है यह सारे document आप DGFT के site पर upload करेंगे और DGFT की site को देखने के लिए description box में जा सकते हैं वहाँ पर मैंने link दिया हुआ है वहाँ click करके आप DGFT की site पर जाकर अपना import export code आसानी से ले सकते हैं and the fourth that is RCMC certificate registration का membership certificate यह भी आपको लेना अनिवारे है क्योंकि government of India ने foreign trade के लिए import export की बहुत सारी promotional council बनाई हुई है आपको यह देखना है कि आप किस तरह के product में deal करते हैं जैसे आप government में करते हैं तो उसके लिए अलग import export promotional council of India है जैसे अगर आप steel industry में काम करते हैं तो steel industry के लिए अलग है आप agricultural goods में करते हैं उसके लिए अलग है है इसको लेना आनेवार है अब हम बात करते हैं second category के document को जिसको हम कहते हैं repeated document for every shipment आप जब भी अपना material भेजेंगे जब भी आप import करेंगे एक्सपोर्ट करेंगे तो आपको यह documents required होंगे तो second category में shipment के लिए documents आपको required है वो समझना बहुत जूरी है यहाँ पर आपके पास होना चाहिए detailed invoice bill मतलब जो product जो material आप export कर रहे हैं उसकी complete detail जैसे उसका volume क्या है या उसका size क्या है उसका taxation कितना है साथ-साथ उसकी shipment charges क्या है और वो किस port के थूँ जाएगा मतलब आपका loading port कौन सा होगा फिर आपका unloading port कौन सा होने वाला है मतलब उसकी destination क्या होगी कहाँ पर वो material जाना है यह सारी की सारी detail आपको जो देनी है वो आपके shipment documentation में देनी है दूसरा जो important document है वो है आपकी packaging list जिसमें आपके product की detail product की quantity product की quality product के number of pieces number of boxes आपका उसका weight कितना है अगर हम cubic में देखते हैं तो कितना volume वो लेता है यह सारी detail आपकी होने चाहिए जो हमारा second most important document है second category के बाकी जो documents है वो सारा का सारा काम CHA की responsibility होती है custom house agent और custom house agent का पहला जो काम होता है वो होता है shipping bill त्यार करना ताकि custom से वो सारा material clear करा सके उस shipping bill में आपके documents लगने वाले हैं उसमें आपका आधार card हुआ आपकी company का pan card हुआ आपका import export license हुआ और किस client के आवो material जाना है उसका पूरा bill उसका detailed invoice उसकी packaging list यह सारी चीज़ को आपको submit करना अपने CHA को और CHA उस material को shipping bill के माधियम से clear कराएगा तो CHA की responsibility है वो इस सारे material के साथ आपके पूरे material को custom clearance कराएगा और custom clearance कराने के बाद वो सारे के सारे documents जो जाने वाले हैं वो shipping company के पास जाने वाले हैं और shipping company bill of leading आपको provide करेगी bill of leading का मतलब कि जो आपके सारे documents clear हो गया है सारा material clear हो गया है वो सारा ship पर load किया जाएगा और shipment company आपको उसका bill of leading offer कर देगा इसका मतलब अब आपका जो material है वो जहाज पर load हो गया है अब वो पूरा आपका goods यहां पर receive करेगा वो जो आपको एक document देने वाला है वो देगा bill of entry मतलब वो सारा का सारा material वहां से export होके आपके देश में आ गया जहां से आपने इंपोर्ट किया है अब आप उस material को receive करने के लिए bill of entry का इस्तिमाल करेंगा और bill of entry के थुरू आपको material आपके port से मिल जाएगा या CHE उसको clear करा के आपके पास तक deliver करेगा तो अब हम बात करेंगे third category के documents के बारे में यह जो third category के documents हैं यह अलग-अलग इंडस्ट्री में अलग तरीके से लगते हैं हर industry के specified documents हैं हर country एक specified document मांगती है जो आपको required होता उस industry के लिए जैसे कर आप food industry से related काम करते हैं तो FSAI का certificate आपके पास होना चाहिए मतलब की food safety standard authority of India यह आपको एक certificate देगा आपके metric के लिए यह लेना निवारे होगा दूसरा क्या है अगर आप drugs बनाते हैं या medicine medical industry medicine industry में काम करते हैं तो आपको FDA food and drug license लेना निवारे होगा इसी तरह से हर एक industry में certified required document होता है जैसे बहुत सारी industry में ISO international standard organization का certificate मांगते हैं कई industry में ISI मारका मांगते हैं तो यह आपको depend करता है कि आप किस industry में काम कर रहे हैं तो उस industry की requirement और उस country की requirement के according आपको अपने documents और certifications और licensing लेने होगे इसके साथ साथ कुछ ऐसे और documents हैं जो लगते हैं जैसे जब आप material को भेजते हैं export करते हैं तो रास्ते में कोई नुकसान भी हो सकता है इसलिए आप उस product का insurance कराते हैं कि आप जो product यहां से बेज रहे हैं उस buyer ने उस importer ने क्योंकि आप यहां से export कर रहे हैं तो वो importer हुआ उस importer ने आपके पुरे material को inspect कर वा लिया है आप जो responsibility है वो inspection certificate के authority के उपर है क्योंकि हमने उसको inspect करा के material को भेज दिया है तो यह जो documents हैं सारे required रहते हैं आप इन से documents को तयार करें अगर import export से related आपके मन में कोई भी प्रस्टन है आप उस question को comment box में लिखें या consultation के लिए आप मेरी team को भी contact कर सकते हैं वहां आपको import export की पूरी support मिलने वाली है और आप मुससे बात भी उस बारे में कर सकते हैं वह आप बता देंगे क्या procedure होगा उसका friends import export जो विदेश व्यापार है वो सबसे ज़्यादा systematic process पर काम करता है क्योंकि आपके देश के कानून दूसरे देश में नहीं चलते और दूसरे देश के कानून हमारे देश में नहीं चलते इसलिए दो देशों के बीच में trade agreement होता है और उस trade agreement के अंतरगत ही व्यापार किय जाता है इसलिए यह systematic process है अब next video में हम बात करेंगे कि import export अगर आप करते हैं तो किस तरह से advance payment लें या ऐसे क्या-क्या precautions को हम लोग follow करें कि हमारा कोई भी payment डूबे नहीं क्योंकि import export में अगर एक बार आपने import export करना शुरू किया तो दिरे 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 आपका volume बढ़ता जाएगा और आप विदेश व्यापार में expert होते जाएंगे लेकिन यह बात जुरूर ध्यान रखना है कि import export करते समय हम ऐ लिकर मुझे जरूर बताएं कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा किस विशह पर आप वीडियो देखना चाहते हैं समझना चाहते हैं उसके बारे में मुझे जरूर बताएं स्वस्त रहें मैं डॉक्टर अमित्माईश्वरी आपके सुनरे बहुश्य की कामना करता हू जय हिंद जय भारब